देली उनिवर्सिटी के इस स्वरनेम समारों में उपस्तित देश के शिक्षा मंत्री स्री धर्मेंदर प्रदान जी, देली डूई के वाइस चांसलर सिपान योगेश ची जी, सभी प्रोफिसर्स शिक्षगन और सभी मेरा युवाश साथी, आप लोगों ने मुझे जब ये निमतर दिया था, तब ही मैंने तई कर लिया था, कि में जे आपके हाँ तो आना ही है, और यहां आना अपनों के बीच आने जैसा है, अब सौ साल की ये फिल्म हम देख रहे थे, दिल्ली उनिवर्सिटी की दुनिया को समझने के लिए, सिरफ ये दिग्योजों को देख लेते, तो भी पता चल जाता है कि दिल्ली उनिवर्सिटी ने क्या दिया है, कुछ लोग मेरे सामने बैटे हैं, जिनको मैं विद्यार्थिकाल से जानता हूँ, ठीकि आप बहुत बड़े बड़े लोग बन गए हैं, और मुझे अनुमान था कि मैं यहाँ जाओंगा, तो मुझे इन सब पुराने साथियों से मिलने का जुरूर अफसर मिलेगा और मुझे मिल रहा है, साथियों डियू का कोई भी स्टुडेंट हो, तो कॉलेज फेस, चाहे अपने कॉलेज में हो या दूसरे कॉलेज में, उसके लिए सबसे इंपोर्टन यही होता है, कि बस किसी तरह उस फेस का हिस्सा बन जाएं, मेरे लिए भी यह ऐसा ही मुखा है, मुझे खुजी है कि आज जब दिल्ली उरिवर्सिटी के सो साल का सलिबरेशन हो रहा है, तो इस फेस्टिव महोल में मुझे भी आप सब के बीच आने का आउसर मिला है, और साथियों केंपस में आने का आनन भी तभी होता है, जब आप कलीच के साथ आएं, दो दो चल दिये, गप्पे मारते हुए, दुनिया जहान की बाते करेंगे, इजराइल से लेकर के मून तक कुछ छोड़ेंगे नहीं, कौन सी फिल्म देखी, OTT पर वो सिरी अच्छी है, वो वाली दिल देखी या नहीं देखी, एने बातों का अथा समंदर होता है, इसलिए मैं भी आज आपकी ही तरह दिल्ली मैट्रो से, अपने युवाज दोस्तों से गप सब करते करते यहां पहुचा हूँ, उस बात्चीत में कुछ किस्से भी पता चले, और कई दिल्चस्प जानकारिया भी मुझे मिली, साथियों आज का आउसर एक और वज़स से बहुत खास है, डियू ने एक ऐसे समय में अपने सोवर्स पूरे किये हैं, जब देश अपनी आजहादी के 75 वर्ष पूरे होने पर अमृत महोसों मना रहा है। कोई भी देश हो, उसकी युनिवर्सिटी, उसके सिक्षन संस्थान, उसकी उपलब्दियों के सच्चा प्रतिमिम होते हैं। ड्यू की भी इन सो वर्षों की यात्रा में कितने ही अइतियासिक पड़ावाये हैं। इसमें कितने प्रफॉसर्स का, कितने स्टूडेंट्स का, और कितने ही दूसरे लोगों का जीवन जुड रहा है। एक तरसे दिल्ली युनिवर्सिटी सिर्फ एक युनिवर्सिटी नहीं, बलकि एक मुमेंट रही है। इस युनिवर्सिटी ने हर मुमेंट को जीया है, इस युनिवर्सिटी ने हर मुमेंट में जान भर दी है। बैस अितिहासिक अवसर पर युनिवर्सिटी के सभी प्रोफिसर्स और स्टाप को, सभी स्टूडेंट्स और एल्युमनाई को रजय से बहुत बहुत बधाई देता हूँ। साथियों, आज इस आयोजन के जरिये, यहाँ नए और पुराने स्टूडन्ट भी साथ मिल रहे हैं। स्वाभाविक हैं, कुछ सदावहार चर्चाएं भी होगी। नौर्थ केमपस के लोगों के लिए कमला नगर, हर्चन लाइन और मुखरजी नगर से जुड़ी आदे हैं। साथ केमपस वालों के लिए सत्यनिक्यतन के किस्से। आप चाहे जिस एर के पास आउठ हो, दो डियू वाले मिलकर इन पर कभी भी गंटों निकाल सकते हैं। इस सब के बीच मैं मानता हूँ, डियू ने सो सालों में, अगर अपने एहसासों को जिन्दा रखा है, तो अपने मुल्यों को भी जिवन्त रखा है। निष्ठा धुती सत्यम। युनिवर्सिटी का ये धेवाक्य, अपने हर एक स्टूनेंट की जीवन में, गाइडिंग लैंप की तरह है। साथियों, हमारी यहां कहा जाता है, ज्यान वानेन सुखवान। ग्यान वानेव जीवती, ग्यान वानेव बलवान, तस्मात ग्यान मयोभव। अर्थात, जिसके पास ग्यान है, वही सुखी है, वही बलवान है। और वास्तों में वही जीता है, जिसके पास ग्यान है। इसलिए, जब भारत के पास नालंदा जैसे विश्व विद्याले थे, तब भारत सूख और समृद्धी के सिखर पर था। जब भारत के पास तक्स सिला जैसे संस्थान थे, तब भारत का विज्ञान विश्व को गाइड करता था। भारत की समृद्ध सिख्षा विवस्ता, भारत की समृद्धी की वाहक थी। ये वो समय था, जब दुनिया की GDP में बहुत बड़ा शेर भारत का होता था। लेकिन गुलामी के सैंक्रों वर्सों के कालखंडे, हमारे सिख्षा के मंदिरों को, इन एजुकेशन सेंटर्स को तभा कर दिया। और जब भारत का बहुधिक प्रवाह रुका, तो भारत की ग्रोथ भी थम गही। लंबी गुलामी के बाद देश आजाद हुआ। इस दोरान आजादी के भावनात्मक जवार को एक मूर्द रूप देने में भारत की उनिवर्सिटी ते एक एहम भूमी का निभाई थी। इनके जरिये एक ऐसी युवा पीड़ी खड़ी हुई जो उस समय के आधोनिक विश्व को ललकार सकती थी। दिल्ली उनिवर्सिटी भी इस मूवमेंट का एक बड़ा सेंटर थी। डियू के सभी स्टूडन्स वो चाहे किसी भी कोर्स में हो वो अपने संस्थान की इन जड़ों से जरूर परिचित होंगे। अतीत की ये समझ हमारे अस्तित्व को आकार देती है। आधर्षों को आधार देती है और भविश्य के विजन को विस्तार देती है। साथियों कोई इनसान हो या संस्थान जब उसके संकल्प देश के लिए होते हैं तो उसकी सफलता भी देश की सफलताओं से कदम मिला कर चलती है। कभी डी यू में केवल तीन कॉलेज थे। आज नब्बे से ज़्यादा कॉलेज है। कभी भारत की एकनोमी थ्रेजाइल के लिस्ट में थी, खस्ता हाल थी। आज भारत दुनिया की टॉप फाइव एकनोमीज में शामिल हो चुका है। आज दियू में पढ़ने वाले लड़कों की तुलना में लड़कियों की संख्या जादा हो गई है। इसी तरह देश में भी जेंडर रेशियों में काफी सुधार आया है। यानि सिक्षन संस्तान की जड़े जितनी गहरी होती हैं, देश की शाखाएं उतनी ही उचाईयों को छूती है। और इसलिए भविश्य के लिए भी यूनिवर्सिटी और देश के संकल्पों में एक रुपता होनी शाएं, इंटर कनेक्शन होना चाहिए। 25 साल बात जब देश अपनी आजादी के 100 साल पूरे करेगा। तब दिल्ली उनिवर्सिटी अपनी स्थापना के 125 वर्ष मनाएगे। तब लक्ष था भारत की स्वतंत्रता, अब हमारा लक्ष है 2047 तक विख्षित भारत का निर्वान। पिछली स्थाप्दी के तीसरे दसक ने, अगर पिछली स्थाप्दी के इतियास के तरब नजर करें, तो पिछली स्थाप्दी के तीसरे दसक ने, स्वतंत्रता संगराम को नई गती दी थी। अब इस सताब्दी का ये तीसरा दसक भारत की विकास यात्रा को नई रफ्तार देगा आद देश भर में बड़ी संख्या में युनिवर्सिटी कॉलेज बनाये जा रहे हैं पिछले कुछ वर्षों में IIT, IIM, NIT और MJC संख्या में लगातार भड़ोत्री हुई है ये सभी इंस्टिटूट्स न्यू इंडिया के बिल्डिंग ब्लॉक्स बन रहे हैं साथियों, सिक्षा सिर्फ सिखाने की प्रक्रिया नहीं है बल्कि इस सिखने की भी प्रक्रिया है लंबे समय तक शिख्षा का फोकस इसी बात पर रहा कि छात्रों को क्या पढ़ाया जाना चाहिए लेकिन हमने फोकस इस बात पर भी सिफ्ट किया कि छात्र क्या सिखना चाहता है आप सभी के कलेक्टिव एफर्ट से नई राष्ट्रिय सिख्षानीती तयार हुई है अब छात्रों को ये बड़ी सुविदा मिली है कि वो अपनी इच्छा से अपनी पसंद के विश्वों का चुनाव कर सकते हैं सिक्षन संसाओं की क्वालिटी बहतर बनाने के लिए भी हम लगातार काम कर रहे हैं इन इंस्टिटूट्स को कॉम्पिटिटिव बनाने के लिए हम नेशनल इंस्टिटूशनल रैंकिंग फ्रेमवर्क लेकर आए हैं इससे देशभर के इंस्टिटूशन को एक मोटिवेशन मिल रहा है हमने संस्ताओं की स्वायतता को क्वालिटी ओप एजुकेशन से भी जोड़ा है जितना बेहतर संस्ताओं का प्रदशन होगा उतनी ही उन्हें स्वायतता मिल रही है साथियों सिक्षा की फिचरिस्टिक नीतियां और निरनों का प्रणाम है कि आज इंडियन उनिवर्सिटी की ग्लोबल पहचान बढ़ रही है 2014 में QS World Ranking में केवल 12 इंडियन उनिवर्सिटी होती थी 2014 में 12 इंडियन उनिवर्सिटी लेकिन आज ये संख्या 45 हो गई है हमारे एजुकेशन इंस्टिट्यूट्स दुनिया में अपनी अलग पहचान बना रहे है हमारे संस्थान, क्वालिटी एजुकेशन, स्टूडन फैकल्टी रेशियो और रेपुटेशन सब में तेजी से सुधार कर रहे हैं और साथियों आप जानते हैं इन सब के पीशे सबसे बड़ी गाइडिंग फोर्स कौन सी काम कर रही है एक गाइडिंग फोर्स है भारत की युवा शक्ति इस हॉल में बैटे ही होए मेरे युवाओं की थक्ति साथियों एक समय था जब स्टूडेंस किसी इंस्टिटूट में एडिंशन लेने से पहले सिर्फ प्लेस्मेंट को ही प्रात्विक्ता देते थे यानि एडिमिशन का मतलब दिग्री और डिग्री का मतलब नोकरी शिक्षा यहीं तक सिमित हो गई थी लेकिन आज युवा जिन्दी को इसमें बांधना नहीं चाहता वो कुछ नया करना चाहता है अपनी लकीर खूद खींचना चाहता है 2014 से पहले भारत में सिर्फ कुछ सो स्टार्ट अप से आज भारत में स्टार्ट अप्स की संख्या एक लाख को भी पार कर गई है 2014-15 की तुलना में आज 40 परसंट से जादा पेटेंट फाइल हो रहे हैं जो पेटेंट जारी हो रहे हैं उनमें भी पांच गुना का इजाबा हुआ है Global Innovation Index जिसमें भारत 1895 पर था 80 से की बात वहां से बढ़कर के आज हम 46 पर पहुँच चुके हैं वो स्थान हमने प्राप्त दिया कि अभी कुछ दिन पहले ही मैं अमेरिका की आत्रा से लोटा हूँों आप सबने देखा होगा आज कि भारत का सम्मान कितना बढ़ा है गौरो कितना बड़ा है क्या कारण है क्या कारण है अधबहरत के इतना गऌरों बढ़ा है उत्तर वही है क्योंकि भारत की क्षमता बढ़ी है भारत के युवाओं पर बिश्वका भरोसा बढ़ा है इसी यात्रा में भारत और अमेरिका के बीश इनिशेटिव और क्रिटिकल और अमर्जिंग टेक्लोलोजी एन आइसेट डिल हुई है इस एक सम्झोते से हमारे युवाओं के लिए धर्ती से लेकर स्पेस तक सेमी कंड़क्टर से लेकर ए आई तक तमाम फिल्ट्स में नए आउसर पैदा होने वाले है जो टेक्नलोजी पहले भारत की पहुँच से भार होती थी अब हमारे युवाओं को उनकी एक्सेस मिलेगी उनका स्किल डेवलपमेंट होगा अमेरिका की माइक्रोन गूगल तता एप्लाइड मट्रियल जैसी कंपनियों ने भारत में बड़े निवेश का फैसला लिया है और साथियों ये आहट है ये आहट है कि भविश्य का भारत कैसा होने वाला है आपके लिए कैसे कैसे आउसर दस्तक दे रहें साथियों इंडस्ट्री 4.0 की क्रांती भी हमारे दरवाजे पर आ चुकी है कल तक AI और AR VR के जो किस्से हम साइंस फिक्षन फिल्मा में देखते थे वो अब आज हमारी रियल लाइप का हिस्सा बन रहे है ड्राइविंग से लेकर सरजरी तक रोबोटिक्स अम न्यू नॉर्मल बन रहा है यह सभी सेक्टर्स भारत की युवापीडी के लिए हमारे स्टूडेंट्स के लिए नए रास्ते बना रहे हैं बीते बर्षों में भारत ने अपने स्पेक्स सेक्टर को खोला है भारत ने अपने डिफेंस सेक्टर को खोला है भारत ने ड्रोन से जुड़ी नुट्रियों में बहुत बड़ा बड़लाव किया है इन सभी निर्णों से देश के जादा से जादा युवाओं को आगे बढ़ने का मौका मिला है साथियों भारत की विकास यात्राक से हजारों युवाओं को हमारे स्टूडन्स का कैसे लाब हो रहा है इसका एक और पक्ष है आज दुनिया के लोग भारत को भारत की पहचान को भारत की संस्कृति को जानना चाह रहे हैं कोरोना के समय दुनिया का हर देश अपनी जरुरतों के लिए परेशान था लेकिन भारत अपनी जरुरतों को पूरा करने के साथ साथ दूसरे देशों की भी मदद कर रहा था लिहाजा विश्व में एक क्यूरियोसिटी पैदा हुई कि आखिर भारत के वो कौन से संस्कार है जो संकट में भी सेवा का संकल्प पैदा करते हैं भारत का बढ़ता सामर्त हो भारत की जी ट्विंटी प्रसिदेंसी हो यह सभी भारत के प्रती कौतुहर बढ़ा रहे हैं इससे हमारे जो हुमेनिटीज के स्टेंडर्स हैं उनके लिए अनेकों नए अउसर पादा होने वाले हैं योग जैसा हमारा विज्ञान हमारी संस्क्रिती हमारे फेस्टिवल हमारा लीटरेचर हमारी हिस्ट्री हमारा हेरिटेज हमारी बीधाएं हमारे ब्यंजन आज हर किसी की चर्चा हो रही है हर किसी के लिए नया आकर्षन पैदा हो रहा है इसलिए उन भारतिय युवाओं की डिमान भी बढ़ रही है जो विश्व को भारत के बारे में बता सके हमारी चीजों को दुनिया तक पहुँचा सके आज डिमोक्रिसी, इक्वालिटी और मिचल रिस्पेक्ट जैसे इन्जियन वैल्यूज दुनिया के लिए मान भी ये पैमाना बन रही है गवर्णमेंट फर्म से लेकर डिप्लोमेसी तक कई खेत्रों में भारतिय युवाओं के लिए लगातार नए मौके बन रहे हैं देश में हिस्ट्री, हेरिटेज और कल्चर से जुड़े खेत्रों ने भी युवाओं के लिए अपार संभावनाय बना दी है आज देश के अलग-अलग राज्यों में ट्राइबल मुजियम्स बन रहे हैं पी-एम मुजियम्स के जरिये आज भारत आज आज भारत की विकास यात्रा के दर्शन होते हैं और आपको ये जान करके भी अच्छा लेगा गया कि दिल्ली में विश्वकां विश्वकां सबसे बड़ा हेरिटेज मुजियम्स यूगे यूगीन भारत ये भी बनने जा रहा है कला संस्कृति और इतिहास से जुड़या युवाओं के लिए पहली बार पैशन को प्रोपेशन बनाने के इतने अवसर पादा हो रहे हैं इसी तरह आज दुनिया में भारतिय टीचर्स की अलग पहचान बनी है मैं ग्लोबल लीडर से मिलता हूँ उन में से कई अपने किसी ने किसी इंडियन टीचर से जुड़े किसे बताते हैं और बड़े गवरों से बताते हैं भारत की ये सौप पावर इंडियन यूथ की सकसे स्टोरी बन सकती है इस सब के लिए हमारी यूनिवर्सिटीज को हमारे इंस्टिटूशन को तयार होना है अपने माइंड सेट को तयार करना है हर यूनिवर्सिटी को अपने लिए एक रोडमेप बनाना होगा अपने लक्षों को तै करना होगा जब आप इस संस्तान के 125 वर्ष मनाए तब आपकी गिंती वर्ल्ड की टॉप रेंकिंग वाली उनिवस्टिटी में हो इसके लिए अपने प्रयास बढ़ाएं कि फ्यूचर मेकिंग इनोवेशन्स आपके यहां हो दुनिया के बेस्ट आइडियाज और लीडर्स आपके यहां से निकले इसके लिए आपको लगातार काम कर रहा होगा लेकिन इतने सारे बदलाओं के बीश आप लोग पूरी तरह मत बदल जाईएगा कुछ बाते बहसी ही छोड़ दीजिएगा भाई नौर्थ केमपस में पटेल चेश्की चाए नूडल साउथ केमपस में चानक क्याज के मोमोश इनका टेस्ट न बदल जाएएग यह भी आपको एंशॉर करना होगा साथियों जब हम अपने जीवन में कोई लक्ष ताय करते हैं तो उसके लिए तहले हमें अपने मन मस्तिस्क को तयार करना होता है एक राष्ट के मन मस्तिस्क को तयार करने की यह जिम्मेदारी उसके एजुकेशन इंस्टिटूट को निभानी होती है हमारी नई जनरेशन फ्यूचर रेडी हो वो चैलेंजीज को एक्सेप्ट करने और फेस करने का टेंप्रामेंट रखती हो यह सिक्षा समस्थान के वीजन और मिशन से ही संभव होता है मुझे विश्वास है दिल्ली उनिवर्सिटी अपनी स्यात्रा को आगे बढ़ाते हुए इन संकल्पों को जरूर पुरा करेगी इसी के साथ आप सभी को इस्षताब दिवर्स की याता को जिस प्रकार से आपने आगे बढ़ाया है उसे और अधिक सामर्थ से और अधिक शांदार तरीके से और अधिक सपने और संकल्पों को ले करके सिद्धी को प्राप्त करने का रास्ता बनाते हुए आगे बढ़े सिद्धियां आपके कदम चुमती रहे आपके सामर्थ से देश बढ़ता रहे इसी कामना के साथ आप सबको बहुत बहुत शुक कामना है दन्यवाद